आज मैं आपको दिखाना चाते हूं अपम का रेसिपी केला में इसे पालपम भी कहते हैं केला में अपम कई तरह से बनाती है आज मैं आपको दिखाना चाते हूं इसी अपम का रेसिपी आप मेरे वीडियो स्टार्ट से एं तक देख लिजिए क्यूंकि इसके अंदर बैतर फूलने में मैं जो टीप बोलती हूं आपको मिस ना जाए तो चलो देखते हैं अपम कैसे बनाते हैं करके चलो वीडियो पे अपम बनाने के लिए मैंने इदर एक लास बरके वाइट्रेस लिया है वाइट्रेस को चार गंडे पहले पानी में सो करके रिख लिया दा और उसके साथ मैंने लिया है आदा ग्लास ग्रेटर नारियल और उसके साथ मैंने लिया है चाप्टी स्पुन पोहा मैंने इदर तिक वाला पोहा लिया है पोहा को बैटर बनाने के लिए आदा गंडे पहले पानी में सोक करके रखना है पोहा अच्छे से सोकोनी चाहिए और उसके साथ मैंने लिया है दो चमच चीनी उसके बाद हमें चाहिए आदा चोटा चमच इंस्टन्ट इस्ट को मैंने इस बाउल में डाल रही हूँ और उसके साथ मैंने लिया है आदा चोटा चमच शुगर इसको भी मैं इसके साथ डाल रही हूँ ये दोनों को लाइट गेरम बानी के साथ अच्छे से मिक्स करना है इस्ट अच्छे से मिक्स हो गया है इसको फुलने के लिए 5 मिनित तक साइड में रखेंगे अब हम बैटर बनाना शुरू कर देंगे रखे हुए राइस का आदा राइस डालेंगे नारियल का भी आदा डालेंगे पोह का भी आदा डालेंगे उसके साथ एक टीस्पून शुगर भी डालेंगे उसके बाद हम पानी डालेंगे पानी डालने के टाइम तोड़ा आराम से डाल दीजिए राइस और चावल कितना है उसका बराबर पानी होनी चाहिए चीनी से भी पानी बाहर आ जाएगा तो पानी ज्यादा डाले तो बैटर ज्यादा लूस हो जाएगा अपम अच्छे से नहीं बन पाएगा पानी इसमें तोड़ा कम हो गया तो भी चलेगा पानी बराबर हो गया है इसको हमने स्मूथ बैटर बना के लेके आयेंगे अब हमारा एक ट्रिप बैड़र रिड़ी हो गया है इस बैड़र के एक बर्तन में निकालती हूँ इसी तरह बागी रखा हुआ राइस पोहा चीनी भी हम इसके साथ डालेंगे और इस्ट अच्चे से फुल गया है इसको भी हम इसके साथ डालेंगे और इसमें पानी बराबर डालके अच्चे से बैटर बनाके लेके आती हूँ तोड़ा ग्रेंड होने के बाद मुझे याद आया मैं नारियल डालना भूल गया बाकी रखा हुआ नारियल भी उसके साथ डालना है और ग्रेंड करना है बैटर हमारा अच्छे से ग्रेंड हो गया है इस बैटर को पहले डाला हुआ बैटर के साथ डालेंगे बैटर डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करना चाहिए इस्ट को भी अच्छे से मिलाना ज़रूरी है इस्ट शुगर और गरम बाने के साथ हम मिक्स करें तो इस्ट जल्दे अक्टिव हो जाएगा और एक बात इस्ट फ्रेश होनी चाहिए वो द्यान में रिख लीजे बैटर चार और पांच गंडे के अंदर अच्छे से फूल जाएगा और तंडा मोसन के टाइम बैटर फूलने के लिए टाइम ज्यादा भी लगेगा अपम इसको पांच गंडे के बाद देख लेंगे पांच गंडे हो गया हमारे बैटर अच्छे से फूल गया है बैटर में तोड़ासन नमक डालेंगे नमक डालके इसको अच्छे से मिलाएंगे अब हम अपम बनाना शुरू कर देंगे कड़ाई मीडियं गरम होने के बाद इसमें बैटर डालेंगे बैटर डालने के बाद कड़ाई को ऐसे गुमालेंगे अप्पम में तोड़ा होलोने के बाद डखन लगा के 30 सकंद तक उसे पक्काएंगे अप्पम इदर रेडी हो गया इसी तरा बागी बातर को भी अप्पम बनालेंगे अप्पम बुरे इदर रेडी हो गया आप भी अप्पम बना के देख लीजे और मुझे फीडबैक बता दीजे मेरे वीडियो पसंद आ गया तो लाइक भी कर दीजे और अगले अच्छे वीडियो के साथ हम मिलती है बाई टेक एर और अप्पम बनालेंगे